हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नए वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे ग्रुप सी के मैच के बारे में, European T10 Cricket League के, जो आज के दिन का पांचवा मैच है और इस ग्रुप सी के मैच भी पांचवा है, ठीक है। दसवां मैच क्या पांचवा मैच है और यह मैच खेला जाएगा Olten versus Academic MU Sofia Sofia के बीच, ठीक है। टाइमिंग है बारह बजे आज के दिन स्टार्ट होएगा, आज के दिन का लास्ट मैच है। वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर है, हर अभी तक एक भी मैच में बारिश नहीं आई है और टूर्नामेंट में जो भी मैच हो रहे हैं सब काटमा ओवल पर हो रहे हैं, तो आज का मैच भी वहाँ पर ही है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल पिच है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं आता है और बैटर और बॉलर के लिए दोनों के लिए सेम रहती है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर देखें तो एक सौ तीस से लेकर एक सौ चालीस बनता है, ठीक है। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो अभी तक इस टूर्नामेंट में तीस मैच हो चुके हैं, जिसमें से पंद्रह जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने और पंद्रह जीते हैं बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने, यानी दोनों के लिए बराबर है। बैटिंग सेकंड हो तो भी टीम जीतती है, फर्स्ट हो तो भी टीम जीतती है, जो टीम अच्छा खेलेगी वो जीतेगी, ठीक है। बात करते हैं प्लेयरों के बारे में, उससे पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम मोटिवेट हो सके आपके लिए रेगुलर वीडियो बनाने के लिए। हम दिन के पाँच वीडियो बना रहे हैं सभी मैचों के और आने वाले सभी मैचों की भी हमने तैयारी कर रखी है ज़्यादातर मैचों की, ताकि आप हमारे चैनल से जुड़ें, ठीक है। और हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइए ताकि हमको आपको इस मैच से रिलेटेड टॉस अपडेट मिले और लाइनअप मिले और हमारी फाइनल टीम भी आपको वहाँ पर ही मिलेगी। और जिस बात करते हैं पहले Olten की, तो इन्हों की तरफ से हमने प्लेयरों को लाइनअप लास्ट मैच के हिसाब से लिखा है और उसका स्टेट्स भी लिखा है पिछले मैच का कि उन्होंने क्या परफॉर्मेंस दी थी। तो वीडियो को बिना स्किप करे देखना और पूरा सुनना ताकि आपको कौन-कौन से प्लेयर लेने हैं, किसने पिछले मैच में कैसी परफॉर्मेंस करी, तो आपको एक अच्छी टीम बनाने में हेल्प मिल सके। टीम आप ज़्यादातर प्लेयरों के स्टेट देख के आप खुद से बनाओगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा होएगा। किसी की टीम से आप कभी भी पैसा विन नहीं कर सकते, आप जो अपने खुद के मन से बनाओगे उससे आप अच्छा खासा पैसा विन कर सकते हो और उससे अगर आप हारते भी हो तो उससे आपको दुख भी नहीं होगा, ठीक है। बात करते हैं Olten की, तो इन्हों की तरफ से ओपनिंग करी थी रिहान स्टेनकजाई ने, जिसने पैंसठ रन की पारी खेली, एक ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया। इसका ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो चौदह मैच का है जिसमें दो सौ एक रन बनाया पच्चीस की एवरेज से, साथ ही बाईस ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए दस विकेट लिए। यह सी वी सी का एक अच्छा चॉइस है और बैटिंग बहुत बढ़िया करता है, ठीक है। आप इसको आंख बंद करके कैप्टन बना सकते हैं। इसके बाद है यशोथरन, यशोथरन तरीनुवाक्रासु, जिसने तीस मैच में छः सौ उनसठ रन बनाया चौबीस के एवरेज से और पहले मैच में सत्रह रन की पारी खेली है। इसके बाद है मलियार स्टेनकजाई, जिसने पहले मैच में एक रन की पारी खेली, एक ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया। इसका ओवरऑल रिकॉर्ड देखें टी टेन का तो सैंतीस मैच का है जिसमें चार सौ पचहत्तर रन बनाया पंद्रह के एवरेज से और अट्ठावन ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए इकतीस विकेट लिए। यह भी एक सी वी सी का एक अच्छा चॉइस है क्योंकि नंबर तीन पर बैटिंग कर रहा है और ज़्यादातर मैच में आपको बॉलिंग प्रोवाइड करवाएगा, तो सी वी सी का एक अच्छा चॉइस है और बाकी आपको इसको कंपलसरी टीमों में तो डालना पड़ेगा।
इसके बाद है रोशनर्थ करुणामूर्ति, जिसने पहले मैच में अट्ठारह रन की पारी खेली, एक ओवर की गेंदबाजी कराई। इन्हों की टीम ने सामने वाली टीम को बहुत बड़ा टारगेट दिया था, इसलिए इन्होंने एक्सपेरिमेंट के तौर पर इन इन गेंदबाजों से बॉलिंग करवाई थी। बाकी ये बॉलर नहीं है, इस इन्होंने टारगेट ज़्यादा दे दिया था इसलिए इसने बॉलिंग डाली, वरना ये बॉलिंग नहीं डालता है, खाली बैटिंग करता है, आपको बता दूं मैं, ठीक है। इसके बाद है मुरलीधरन गुनासेकरा, जिसने पहले मैच में जीरो रन बनाया और एक ओवर की गेंदबाजी करी। यह भी ऐसा बॉलर है जो आपको, ऐसा बैट्समैन है जो खाली बैटिंग करके देगा, ना कि बॉलिंग, ठीक है। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो बत्तीस मैच में चार सौ नौ रन बनाया पंद्रह की एवरेज से, और चार ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए छः विकेट लिए। इसके बाद है डिलाई जॉनसन, यह एक अच्छा ऑलराउंडर है, बॉलिंग और बैटिंग दोनों से आपको कंट्रीब्यूट करेगा और डिफरेंशियल के तौर पर आप इसको सी वी सी भी बना सकते हैं। तेईस मैच में दो सौ उनचालीस रन बनाए अट्ठारह की एवरेज से और सत्ताईस ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए पंद्रह विकेट लिए। पहले मैच में पच्चीस रन की पारी के लिए दो ओवरों की गेंदबाजी करवाई, एक विकेट लिया। इसके बाद है मोहम्मद शाहिद अब्दुल वरीदू, जिसने तेईस रन की पारी खेली और साथ ही साथ आपको विकेट कीपिंग के पॉइंट भी देगा। तो इस टीम की तरफ से आप इसको चाहो तो ले सकते हो, पर बैटिंग थोड़ा नीचे कर रहा है, ठीक है। बात करते हैं इसके टी टेन करियर की, तो इकतीस मैच में तीन सौ पचपन रन बनाए अट्ठारह की एवरेज से। इसके बाद आता है प्र, प्रताप राज रणथराजा वोरथारायणा, जिसने इकतीस मैच में दो सौ उनचालीस रन बनाए चौबीस की एवरेज से। इन प्लेयरों के नाम मैं पहली बार देख रहा हूँ क्योंकि मैंने ज़्यादा टी टेन खेला तो है, पर ज़्यादातर इस टीमों का नहीं खेला, तो इसलिए नाम लेने में थोड़ा प्रोनाउंस करने में दिक्कत हो रही है। इसने पहले मैच में बैटिंग इसकी नहीं आ पाई थी, खाली एक ओवर की गेंदबाजी करवाई थी और जिसमें जीरो विकेट ली है, ठीक है। इसके बाद है नाइम स्टैनिकजाई, जिसने छः मैच में तीस रन बना रखे और पहले मैच में इसको ना बॉलिंग मिली ना बैटिंग मिली। इसके बाद है अली उस्मान, यह भी एक अच्छा बॉलर है, पहले मैच में एक ओवर की गेंदबाजी कराई, एक विकेट लिया। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो बारह मैच का है, जिसमें चौबीस ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए पंद्रह विकेट लिए। यह भी आपको कंप्लीट दो ओवरों की गेंदबाजी देगा। पहले मैच में इसको ओवर कटे क्योंकि एक्सपेरिमेंट के तौर पर दूसरे गेंदबाज दूसरे प्लेयरों को इन्होंने ओवर दे दिए थे, पर यह एक मैन बॉलर और आपकी सभी टीमों में होना चाहिए। इसके बाद है जमाल स्टेनकजाई, दस मैच में चौदह ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए दस विकेट लिए हैं। पहले मैच में दो ओवरों की गेंदबाजी कराई, दो विकेट लिया। बात करते हैं यहाँ से आपके लिए मैन मैन पिक कौन सा है, तो एक रियान स्टेनकजाई आपके लिए अच्छा पिक है, मलियार स्टेनकजाई कंपलसरी है। इसके अलावा यशोथरन आपके लिए अच्छा पिक है क्योंकि वो ओपनिंग कर रहा है और इसका एवरेज रिकॉर्ड अच्छा है, ठीक है, पुराना रिकॉर्ड अच्छा है। इसके अलावा डिलाई जॉनसन आपके लिए मस्त पिक है। शाहिद बैटिंग नीचे कर रहा है, वरना ये भी एक अच्छा पिक था। इसके बाद अली उस्मान और जमाल स्टेनकजाई, बेंच पर भी इनके चार प्लेयर हो तो इनमें से कोई खेलेगा तो उसके स्टेट्स हम आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करवा देंगे। इसीलिए आपका टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। टेलीग्राम का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। बात करते हैं दूसरी टीम की, एकेडमिक एम यू सोफिया की, जिन्होंने पिछला मैच हार के आ रही है और हमने उसी प्लेयर लाइनअप के हिसाब से हमने प्लेयरों को सेट करा है, उन्होंने परफॉर्मेंस भी लिखी है।
इन्हों की तरफ से ओपनिंग करी थी कुशल किशन कुमार ने, जिसने पहले मैच में दो रन की पारी खेली मात्र और एक ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए जीरो विकेट लिए। पर यह बहुत अच्छा बैटर है और जिसने ओवरऑल रिकॉर्ड देखे तो ग्यारह मैच में पचास की एवरेज से रन बनाया टी टेन में, तो पचास की एवरेज आपके लिए बहुत ज़्यादा मायने रखती है और तीन सौ तिरपन रन बनाया इस बीच। और साथ ही इसने एक ओवर की गेंदबाजी करी थी, यानी थोड़ी बहुत बॉलिंग भी प्रोवाइड करवा सकता है आपको और बैटिंग तो ओपनिंग करेगा। पहले मैच में वैसे भी चला नहीं है तो इस मैच में इससे पूरी उम्मीद है कि अच्छे खासे पॉइंट दिला सकता है। इसके बाद है मनन बसीर, यह पहले मैच में चोटिल हो गया था और रिटायर आउट हो गया और पाँच रन पर रिटायर आउट हो गया था, इसलिए इसकी बैटिंग वापस नहीं आई। इसका ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो अट्ठारह मैच में चार सौ एक रन इकतीस के एवरेज से बनाया है। अगर आज का मैच खेलता है तो आप इसको भी ट्राई कर सकते हो, अच्छी हार्ड हिटिंग बैटिंग करता है और खेलता है तो आपके लिए मस्ट पिक है। इसके बाद है Saim Hussain, wicket keeping section में मिलेगा आपको। जो दूसरा विकेट कीपर है उसकी बैटिंग लेट आ रही है पर यह ओपनिंग आ रहा है तो इसकी इसको आप ट्राई कर सकते हैं। इसने चार रन की पारी खेली। इसका ओवरऑल रिकॉर्ड देखें सत्ताईस मैच का, जिसमें सात सौ तिरासी रन बनाए उनचालीस की एवरेज से। और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का रिकॉर्ड देखें तो अट्ठारह मैच में पाँच सौ अट्ठासी रन उनचालीस की एवरेज से। इसके बाद है प्रकाश मिश्रा, इक्यावन मैच में नौ सौ तेरह रन बनाए पच्चीस की एवरेज से, साथ ही छिहत्तर ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए उनचालीस विकेट लिए। ये एक सी बी सी का चॉइस है, सिलेक्शन फिलहाल कम है पर आप इसको ध्यान रखना, एक अनुभवी प्लेयर है टी टेन का, ठीक है। पहले मैच में चार रन की पारी खेली, नंबर चार पर बैटिंग करते हुए और साथ ही दो ओवरों की गेंदबाजी कराई। यह भी आपके लिए सी बी सी का चॉइस है। इसके बाद है केविन डिसूजा, एक मैच में पहले मैच में इसने तीस रन की पारी खेली। ओवरऑल रिकॉर्ड देखा तो छत्तीस मैच में इसने उनतीस की एवरेज से पाँच सौ चौहत्तर रन बनाए, ठीक है। इसके बाद है ईसा जायरो, जिसने बारह मैच में चौबीस ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए सात विकेट लिए, साथ ही दो सौ अट्ठारह रन मारे। पहले मैच में चौदह रन की पारी खेली। इसके बाद है जाहिद सोलट, जिसने सोलह मैच में दो सौ तीन सौ बयासी रन मारे, सात ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया है। पहले मैच में सात रन की पारी खेली। इसके बाद है जैरिक जुगतई, यह आपको कंप्लीट दो ओवरों की गेंदबाजी प्रोवाइड करवाएगा। पहले मैच में एक रन बनाया, एक ओवर की गेंदबाजी करी, एक विकेट लिया। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें जो चौबीस मैच का है, जिसमें दो सौ सत्तासी रन बनाया, पैंतालीस ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए इक्कीस विकेट लिए। तो यह भी आपके लिए मस्ट पिक है। इसके बाद है गगनदीप सिंह, जिसने इक्यावन मैचों में दो सौ छः रन बनाए तेरह की एवरेज से और सतहत्तर ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए चौंतीस विकेट लिए। पहले मैच में इसको बॉलिंग नहीं मिली क्योंकि उनके पास बॉलिंग ऑप्शन खूब सारे है। बात करते हैं नेक्स्ट प्लेयर डेलरिक वीनू वर्गाजे की, जिसने छत्तीस मैचों में इक्कीस विकेट ले रखे हैं। पहले मैच में मात्र एक ओवर की गेंदबाजी मिली थी क्योंकि जो ये टीम थी मात्र पाँच ओवर में सामने वाली टीम ने टारगेट चेस कर लिया था इनकी, इसलिए इनको सभी को ओवर नहीं मिल पाया बाकी प्लेयरों को। इसके बाद है अली रसूल, जिसने बाईस मैच में पैंतीस ओवरों की गेंदबाजी करा रखी है और बाईस विकेट लिए। पहले मैच में इसने दो ओवरों की गेंदबाजी कराई और एक विकेट लिया। बात करते हैं यहाँ से आपको कौन कौन से अच्छे पिक रहेंगे तो कुशल किशन कुमार का सिलेक्शन फिलहाल कम है, पर आप इसको ज़रूर डालना और सी बी सी भी देना, मात्र दस बारह परसेंट सिलेक्शन है इसका। और पहले मैच में ड्रॉप हुआ इसलिए इसका सिलेक्शन और गिरेगा, तो इस प्लेयर को आप ध्यान में रखना। अगर मनन बसीर खेलता है तो यह भी आपके लिए मस्ट पिक है।
विकेट कीपिंग सेक्शन से साइम अली, सैम हसन आपके लिए मस्ट पिक है, क्योंकि जो दूसरा विकेट कीपर है वो बैटिंग नीचे कर रहा है। प्रकाश मिश्रा चार पर बैटिंग कर रहा है, दो ओवरों की गेंदबाजी कर रहा है, ये भी मस्ट पिक है। इसके अलावा बॉलिंग सेक्शन से देखो तो जैरिक चुगताई और अली रसूल आपके लिए मस्ट पिक है। ये छः प्लेयर आपको सभी टीमों में डालने पड़ेंगे और किसी को आपको ट्राई करना है तो यहाँ से केविन डिसूजा के साथ आप जा सकते हैं, ठीक है। हमारी फाइनल टीम हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। बात करते हैं डेमो टीम की, तो यह खाली डेमो टीम है, फाइनल टीम टेलीग्राम पर मिलेगी जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। तो हमारे लिंक पर क्लिक करके आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। और ये हमारी डेमो टीम है जिसमें हमने साइम हसन को लिया है विकेट कीपिंग सेक्शन से, जसोथरन को लिया है, किशन कुमार को लिया है जिसका सिलेक्शन आप देख ही सकते हैं ग्यारह परसेंट है। ऑलराउंडर से रियान स्टेनकजाई, डलाय जॉनसन, जैरिक जुगताई, मलियार स्टेनकजाई, ईसा जायरो, अली उस्मान और जमाल स्टेनकजाई और प्रकाश मिश्रा। प्रकाश मिश्रा का सिलेक्शन भी आप देख सकते हैं मात्र छब्बीस परसेंट है, पर यह एक सी वी सी का एक अच्छा चॉइस है, ठीक है। फिलहाल यह खाली डेमो टीम है, फाइनल टीम हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। वीडियो को पूरा देखो बिना स्किप करे ताकि आपको आने वाले सभी मैचों की अपडेट मिल जाए। और यह टूर्नामेंट कम से कम पैंतीस टीम है इस टूर्नामेंट में और लगभग डेढ़ सौ के करीब मैच होंगे, तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होएगा हमारे चैनल से जुड़ने में। और टेलीग्राम चैनल पर हमारी फाइनल टीम आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। धन्यवाद।